बिहार में रविवार को जो कुछ भी हुआ उसके बाद राजनीति की गलियों में कहावत गूंज रही है कि सियासत और नीतीश कुमार कब पलट जाए कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि 2024 में दिल्ली की सत्ता का ख्वाब देख रही कांग्रेस को एक के बाद एक बड़ा झटका लगता जा रहा है। विपक्षी गठबंधन के सूत्रधार नीतीश कुमार हैं और उनके जाने से पहले ही इंडिया गठबंधन से ममता यानी कि बंगाल की सीएम mamatabanerjee खुद को अलग कर चुकी है। ममता ने साफ कर दिया कि बंगाल में टीएमसी अकेले चुनाव लड़ेगी। वहीं पंजाब में भी आम आदमी पार्टी ने सभी तेरह सीटों पर लड़ने का ऐलान कर दिया। ऐसे में आम चुनाव की घोषणा से ठीक पहले विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया ब्लॉक में उथल-पुथल है और कहा यह भी जा रहा है कि आने वाले दिनों में इंडिया ब्लॉक को कुछ और बड़े झटके लग सकते हैं। फिलहाल तीन बड़ी पार्टियां बंगाल में टीएमसी और पंजाब में आप और बिहार में जेडीयू के इंडिया ब्लॉक से एग्जिट होने के बाद लोकसभा सीटों का गणित भी बदल गया है।
बिल्कुल उमेश जी, गौरतलब है कि आगामी लोकसभा चुनाव में बीजेपी से मुकाबले के लिए 28 विपक्षी पार्टियों ने मिलकर इंडिया ब्लॉक का गठन किया था। इसके सूत्रधार जेडीयू प्रमुख नीतीश कुमार थे। डेढ़ साल पहले नीतीश ही विपक्ष के तमाम नेताओं से मिलने के लिए उनके राज्यों में गए, लेकिन अब नीतीश के अलग होने के बाद स्थितियां बिल्कुल उलट हो गई हैं।
बिल्कुल नीतीश के अलग होने के बाद स्थितियां अलग हो गई हैं, बिल्कुल उलट हो गई हैं, क्योंकि नीतीश जिस तरह से गठबंधन को लेकर प्रयास कर रहे थे उससे कुछ हालात भी बदलते नजर आ रहे थे। बिल्कुल, लेकिन उसके बाद हालात ये बने कि पहले mamatabanerjee ने बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया, खुद को अलग कर दिया और अब नीतीश ने भी इंडिया ब्लॉक का साथ छोड़ दिया है। चौबीस जनवरी को mamatabanerjee ने कहा था कि आगामी लोकसभा चुनाव में टीएमसी बंगाल में जितनी भी सीटें हैं उस पर अकेले चुनाव लड़ेगी। ममता ने जब ऐलान किया तब उनके मन में जो उपेक्षा का दर्द और तल्खी दोनों नजर आई थी। ममता ने कहा था कि उन्होंने जो भी सुझाव दिए वो सभी नकार दिए गए और इन सब के बाद बंगाल में अकेले जाने का फैसला किया गया है।
बिल्कुल, अब यहाँ एक बात ये भी समझना बहुत जरूरी है उमेश जी कि बंगाल में जहां पर बीजेपी सियासी जमीन मजबूत करने की कोशिश में लगी हुई है, गठबंधन टूटने का सीधा फायदा भी उसे मिलेगा, क्योंकि अगर ममता एकला चलो की राह पर आगे बढ़ती है तो जाहिर तौर पर बंगाल में इंडिया ब्लॉक की ताकत ना सिर्फ घट जाएगी बल्कि सीटों का बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है और इसका सीधा लाभ बीजेपी को मिलेगा।
देखिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है, सीधा लाभ बीजेपी को मिलता भी नजर आ रहा है, क्योंकि अगर इंडिया गठबंधन में शामिल कांग्रेस लेफ्ट के साथ अगर टीएमसी बंगाल में चुनाव लड़ती तो बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी को बड़ा नुकसान होता, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ऑलरेडी वहां पर आ, अपना जनाधार ढूंढ रही है, सियासी जमीन ढूंढ रही है। ऐसे में टीएमसी लेफ्ट और कांग्रेस अगर मिलकर बंगाल में चुनाव लड़ रहे थे तो इसका असर देखने को मिलता है, एनडीए को बड़ा झटका लगता है। उन्नीस की अगर हम बात करें, उन्नीस के चुनाव में बीजेपी ने अट्ठारह सीटें जरूर जीती थी, लेकिन उन सीटों का अगर मार्जिन था वो बेहद कम था, यानी कि कई ऐसे सीटें थी बीजेपी ने जो दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में जीती थी उनका मार्जिन जो महज चार सौ से पाँच सौ वोटों के आसपास का था।
बिल्कुल, अगर बात बिहार की करें तो बिहार में जदयू के एनडीए का हिस्सा बनने से इंडिया गठबंधन को सबसे बड़ा झटका लगा है। अलायंस के सूत्रधार के ही साथ छोड़ने से इंडिया गठबंधन पर नई आफत आ गई। इससे न सिर्फ विपक्षी एकता धड़ाम हुई, बल्कि आगामी चुनाव में इंडिया गठबंधन की संभावनाओं पर भी एक तरह से ग्रहण लग गया है।
बिल्कुल, देखिए संभावनाओं पर ग्रहण जरूर लग गया है, लेकिन इससे एनडीए जरूर मजबूत होगा, क्योंकि बिहार में अगर बात करें तो कुल 40 सीटें हैं और 2019 की अगर चर्चा करें तो बीजेपी, जदयू और एलजेपी यानी कि लोजपा ने एक साथ मिलकर चुनाव लड़ा था और उनतालीस सीटों पर यानी कि 40 में से उनतालीस सीटों पर जीत हासिल की थी।
बिल्कुल।
बीजेपी को जिसमें 17 मिली थी, जेडीयू की बात करें जेडीयू को 16 सीटें और एलजेपी को 6 सीटें मिली थी।
जी।
ऐसे में यह माना जा रहा है कि अब जब जेडीयू अलग हो चुकी है बिहार में, एनडीए का हिस्सा बन चुकी है, महागठबंधन से अलग हो चुकी है, तो ऐसे में अब साफ तौर पर बीजेपी और एनडीए को इसकी बड़ी बढ़त दिखाई मिलेगी, बड़ा फायदा दिखाई मिलेगा।
बिल्कुल, तो आपको बता दें तो यही हमने बात करी है आप इंडिया गठबंधन की। जाहिर है कि नीतीश के एनडीए के साथ आने से विपक्षी एकता को बड़ा झटका लगा है। और बात अगर बिहार की करें तो ये तय था कि अगर जेडीयू बिहार में आरजेडी और कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ती है तो एनडीए को बड़ा नुकसान हो सकता था।
तो कुल मिलाकर सियासी समीकरण बता रहे हैं कि इंडिया गठबंधन के हालात ठीक नहीं चल रहे हैं और अगर अब कोई भी बड़ा दल मूड बदलता है तो अलायंस पूरी तरह से बिखर जाएगा। अगली बड़ी खबर का रुख करेंगे और बात उस सूबे की करेंगे जिसका साथ जिस दल को मिलता है वो दिल्ली की सत्ता पर काबिज हो जाता है। यानी देश में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटों वाले Uttar Pradesh में क्या कुछ चल रहा है वो आपको बताएंगे। दरअसल विपक्षी गठबंधन में Uttar Pradesh की सबसे बड़ी पार्टी समाजवादी पार्टी है और सपा मुखिया यानी कि AkhileshYadav यूपी की सियासत की नब्ज बहुत बेहतर ढंग से जानते हैं, क्योंकि अखिलेश को पता है कि वो क्षेत्रीय दल है और उन्हें विधानसभा चुनाव के लिए भी अपना दबदबा बरकरार रखना है।
बिल्कुल। बिल्कुल उमेश।